तो सभी को एक बार पुनः यूट्यूब चैनल की ओर से गुड मॉर्निंग। आज का जो है लाइव सेशन स्टार्ट हो चुका है। आप लोग जितने भी हैं प्लीज़ आप लोग लाइव आ जाएं। आज दिनांक 18 अगस्त 2019 हम लोग को लाइव सेशन जो है स्टार्ट हो चुका है। यदि आप बिहार लोक सेवा आयोग, बिहार एसएससी या बिहार दरोगा किसी भी अनकॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप प्रतिदिन हमारे साथ 8 बजे सुबह लाइव सेशन में जुड़कर आप अपनी तैयारी को और बेहतर से बेहतर बना सकते हैं। तो प्लीज़ आप लोग लाइव आ जाएं। जी, आप लोग का थोड़ा हम टाइम वेट कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग का जी जी Santu Kumar ji, very very good morning. Santu Kumar ji हमसे लाइव जुड़ चुके हैं, प्रतिदिन संटू जी जुड़ते हैं लाइव। बहुत बहुत धन्यवाद संटू जी। तो और जितने भी हैं प्लीज़ आप लोग लाइव आ जाने का प्रयास करें। जी संटू जी ने भी लाइक भी कर दिए हैं। जी जी संटू जी का जवाब भी आ गया है प्रथम प्रश्न का। तो चलते हैं आज के प्रथम प्रश्न की ओर। पद जो अधिक केंद्र एपी सेंटर का संबंध किससे है? Option A Santosh Kumar ji, very very good morning. भूकंपों से, ज्वालामुखियों से, चक्रवातों से, भूस्खलन से। जी जो अधिक केंद्र होता है जिसको हम लोग एपी सेंटर कहते हैं उसका संबंध किससे है? जी आप लोग अभी दो वाचिंग कर रहे हैं, दोनों एक आदमी लाइक कर दिए हैं, एक आदमी लाइक नहीं किए हैं, प्लीज़ इसको लाइक कर दें। जी तो आप जानते हैं कि भूकंप से, जी बिल्कुल सही, option A is the right answer. जो अधिक केंद्र होता है वो भूकंप के से इसका क्या संबंध जो है भूकंप से संबंध है। जी बिल्कुल सही, भूकंप का जो तरंग होता है वो सर्वप्रथम सबसे पहले कहाँ पहुंचता है? यहीं पे आपका एपी सेंटर यानी अधिक केंद्र में पहुंचता है। जब पृथ्वी में भूकंप आता है तो एपी सेंटर भूकंप का केंद्र ठीक ऊपर पृथ्वी की सतह पर स्थित बिंदु को भूकंप का अधिकेंद्र कहा जाता है। तो भूकंप का जो उद्भव होता है, डेवलपमेंट होता है, उस स्थान को उसका क्या कहते हैं? केंद्र कहते हैं। जी बिल्कुल सही। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, एस चंद्रशेखर का नाम निम्नलिखित में से किस क्षेत्र के साथ जुड़ा हुआ है? एस चंद्रशेखर, ऑप्शन ए ब्रह्मांड विज्ञान, रसायन विज्ञान, तरल यांत्रिकी, खगोल यांत्रिक भौतिकी। जी जी संतोष कुमार जी, संतोष जी का जवाब बिल्कुल सही है। Option D is the right answer. खगोल भौतिकी क्षेत्र में वैज्ञानिक एस चंद्रशेखर का नाम जुड़ा हुआ है। जी संटू कुमार जी आपका भी जवाब बिल्कुल सही है। आप जानते हैं कि चंद्रशेखर सीमा तारे के लिए श्वेत वामन के रूप में अपना जीवन समाप्त करने के लिए 1.44 गुना अधिकतम सीमा को हम लोग क्या कहते हैं? चंद्रशेखर सीमा कहते हैं। जी इन्हें उन्नीस सौ तिरासी में एस चंद्रशेखर को जो है उन्नीस सौ तिरासी में फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। इन्होंने चंद्रशेखर सीमा थ्योरी पर काम किया था। जी Arun Kumar Suman ji, very very good morning.
जी अरुण कुमार सुमन जी भी हमसे जुड़ चुके हैं। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, संयुक्त राष्ट्र महासभा का अध्यक्ष चुने जाने वाला एकमात्र भारतीय कौन था? कौन वह इंडियन था जिसको यूएनओ संयुक्त राष्ट्र महासभा का अध्यक्ष चुना गया? जी Sarojini ji, very very good morning. आपके पास चार ऑप्शन है, विजय लक्ष्मी पंडित, बी के कृष्ण मेनन, जवाहरलाल नेहरू, राजेश्वर दयाल। जी आप लोग का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। जी सरोजनी जी, संटू जी, आप लोग का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। Option A is the right answer. Vijay Lakshmi Pandit संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष चुने जाने वाले एकमात्र भारतीय थे। जी अरुण कुमार सुमन जी, राजेश कुमार जी भी जुड़ चुके हैं। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न जो है, किस भारतीय राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? जो भारत हमारा देश है, इसका जो राज्य की जो तटरेखा है कौन सी सबसे लंबी है? ऑप्शन ए है Andhra Pradesh, option B Maharashtra, option C Orissa, option D जो आपके पास तमिलनाडु है। जी जी बिल्कुल सही, बिल्कुल सही संटू जी, संतोष जी, आप लोग का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है, सभी के जवाब बिल्कुल सही है। आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश जो है राज्य है उसकी जो तटरेखा है सबसे लंबी है। आंध्र प्रदेश सबसे लंबी तटरेखा वाला क्या है? प्रायद्वीपीय राज्य है। इसकी जो तटरेखा है वह लगभग 1200 किलोमीटर है। कितना है? 1200 किलोमीटर की तटरेखा है। और भारत के नौ राज्यों से इसका आंध्र प्रदेश का जो तटरेखा है नौ राज्यों के से लगा हुआ है। जी चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, हमारे संविधान में नीति निर्देशक सिद्धांत की अवधारणा कहाँ के संविधान से ली गई? इसकी चर्चा हम लोग बहुत बार कर चुके हैं। नीति निर्देशक सिद्धांत आपके पास चार ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यूएसए, कनाडा, यूएसएसआर, आयरलैंड। जी जी बिल्कुल सही, सभी के जवाब बिल्कुल सही है। Option D is the right answer. Santosh ji, Santu ji, Sarojini ji, Arun Kumar Suman ji. हमारे देश में जो है आयरलैंड के संविधान से नीति निर्देशक सिद्धांत लिया गया है। जी बिल्कुल सही, आप सभी के जवाब बिल्कुल सही है। और कुछ इंपॉर्टेंट जो है मौलिक कर्तव्य जो है हमारे देश में आप जानते हैं रूस से लिया गया है। जी एकल नागरिकता हो गया वो आपका ब्रिटेन से लिया गया है। और राज्यपाल की नियुक्ति जो है कनाडा से लिया गया है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न आपकी स्क्रीन पर जी गोविंद बाबा जी भी जुड़ चुके हैं। गोविंद बाबा जी आपका स्वागत है। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर है, संविधान में किस पर महाभियोग चलाने के लिए कोई प्रावधान नहीं है? हमारे देश में किस व्यक्ति पर महाभियोग चलाने का कोई प्रावधान नहीं है? आपके पास चार ऑप्शन है। जी आदित्य मिश्रा जी आपका स्वागत है, नमस्कार आदित्य मिश्रा जी। भारत के मुख्य न्यायमूर्ति, किसी राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति, राज्यपाल, उपराष्ट्रपति। जी आपको बताना है कि हमारे देश का जो संविधान है उसके अनुसार किस पर महाभियोग चलाने का कोई प्रावधान नहीं है। जी आप लोग का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। जी बिल्कुल सही, राज्यपाल। जी बीपीएससी का एग्जाम बिल्कुल 15 अक्टूबर को होगा। हालांकि ये भी आयोग द्वारा बताया गया है कि ये जो एग्जाम डेट है उसमें चेंजिंग हो सकता है। एक्चुअली उस दिन मंगलवार पड़ रहा है, देखिए चेंज होने की संभावना है। जी आप लोग का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है, ऑप्शन सी द राज राज्यपाल। हमारे देश में जो राज्यपाल का पद है उस पर <clears throat> महाभियोग चलाने का कोई प्रस्ताव नहीं है, कोई प्रावधान नहीं है। राज्यपाल को हटाने का जो अधिकार है वो आपको राष्ट्रपति को है। राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत कार्य करते हैं। संविधान में महाभियोग का उल्लेख सिर्फ जो आर्टिकल 61 है ना, आर्टिकल 61 के अनुसार हमारे देश के संविधान में उसमें केवल राष्ट्रपति पर, राष्ट्रपति पर ही महाभियोग केवल लग सकता है, उसके अलावा किसी पर महाभियोग जी जी बिल्कुल सही, राज्यपाल पर नहीं लगाया जा सकता है। बहुत बहुत धन्यवाद। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, योजना आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? ऑप्शन ए योजना और विकास मंत्री, गृह मंत्री, प्रधानमंत्री, वित्त मंत्री। जी योजना आयोग जिसका नाम चेंज होकर नीति आयोग कर दिया गया है, तो आप जानते हैं नीति आयोग का जो अध्यक्ष है, जी बिल्कुल सही, भानु प्रताप जी, संतोष कुमार जी, संटू कुमार जी, आप लोगों का जवाब बिल्कुल सही है, option C the right answer. योजना आयोग जिसका नाम चेंज करके नीति आयोग कर दिया गया है, उसका जो अध्यक्ष होगा वो कौन होगा? आपका प्रधानमंत्री होगा। जी पदेन अध्यक्ष होता है, बिल्कुल सही। नेक्स्ट प्रश्न, गरबा। गरबा एक नृत्य है, किस राज्य का है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, गुजरात का, राजस्थान का, उड़ीसा का, असम का। जी आपको बताना है कि गरबा जो एक नृत्य है किस राज्य का है। जी सभी का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है, Gujarat. Option A is the right answer, option A is the right answer, Gujarat. जी आप जानते हैं कि गुजरात का जो है गरबा क्या है, नृत्य है। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट आप जानते हैं, दांडिया, दांडिया भी गुजरात का है। आपका घूमर, गणगौर, धपाल वो राजस्थान का है। असम का जो है एक बिहू, असम का बिहू जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। जी चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पर, मौलिक अधिकार नहीं दिए जाते हैं किसको? ऑप्शन ए दिवालिया व्यक्ति को, विदेशियों को, असाध्य रोगों से ग्रस्त व्यक्ति को, राजनीतिक पीड़ित व्यक्ति को। जी हमारे देश के संविधान में जो मौलिक अधिकार दिया गया है उसमें से किसको मौलिक अधिकार नहीं दिया जाएगा? जी बिल्कुल सही सरोजनी जी, संतोष जी, भानु प्रताप जी, आप लोग का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। Option B is the right answer. जी बिपिन आकाश जी, संदीप झा जी, संटू जी। जी विदेशियों को, विदेशियों को मौलिक अधिकार जो है नहीं दिया जाता है। जी बिल्कुल सही, सभी के जवाब बिल्कुल सही है। संतोष बगरिया जी भी जुड़ चुके हैं। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर, वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है? जी आपको बताना है कि वायुमंडल की जो सबसे निचली परत है कौन सी है। आपके पास चार ऑप्शन है, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, वाह वायुमंडल। जी बिल्कुल सही, आप लोगों का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। Option A is the right answer, सभी के जवाब बिल्कुल सही है। क्षोभ मंडल जो है वायुमंडल की सबसे निचली परत है। जी चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। महात्मा गांधी के अनुसार संसार में सबसे शक्तिशाली बल निम्नलिखित में से कौन है? जी बिल्कुल सही, मेरे प्रश्न बोलने से पहले ही आप लोग का जवाब बिल्कुल सही आ गया। बहुत बहुत धन्यवाद। वीर की अहिंसा, दुर्बल की अहिंसा, डरपोक की अहिंसा, पद दलित की अहिंसा। जी तो इसका सही जो आंसर होगा आपका option A is the right answer, वीर की अहिंसा। वीर की अहिंसा जो है महात्मा गांधी के अनुसार संसार में सबसे शक्तिशाली बल है। जी सभी का जवाब बिल्कुल सही है, सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न जो है आपकी स्क्रीन पर। भारत का प्रधानमंत्री का कार्यकाल कितना होता है? हमारे देश के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उसका कार्यकाल कितना होता है? आपके पास चार ऑप्शन है, लोकसभा के कार्यकाल, राष्ट्रपति का कार्यकाल, जब तक उसे लोकसभा की बहुमत का समर्थन प्राप्त हो, और पाँच वर्ष तक। जी आपको बताना है कि हमारे देश के जो प्राइम मिनिस्टर है उसके कार्यकाल कितना है। जी सभी का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है, आकाश जी, प्रताप जी, सरोजनी जी। इसका सही आंसर है कि जब तक उसे लोकसभा के बहुमत का समर्थन प्राप्त हो। जी ऐसे तो भारत के प्रधानमंत्री का कार्यकाल पाँच साल पाँच वर्ष होता है, लेकिन पाँच वर्ष से पहले भी जब तक उस यदि उसे लोकसभा के बहुमत समर्थन नहीं हो तो उसको हटाया जा सकता है। यानी ये डिपेंड करता है कि लोकसभा के बहुमत का समर्थन प्राप्त होना सबसे पहले नेसेसरी है, वो पाँच वर्ष के पहले भी हटाया जा सकता है। जी चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पर। जी अरुण कुमार जी बिल्कुल सही। शक्ति के विकेंद्रीकरण को गांधी जी के समर्थन का क्या कारण था? ऑप्शन ए, विकेंद्रीकरण लोकतंत्र में लोगों की अधिक भागीदारी सुनिश्चित करता है। भारत में अतीत में शक्ति का विकेंद्रीकरण था। देश के आर्थिक विकास के लिए विकेंद्रीकरण अनिवार्य था। विकेंद्रीकरण सांप्रदायिकता को रोक सकता है। जी आपके पास चार ऑप्शन है। शक्ति का विकेंद्रीकरण, जी तो इसका सही जो आंसर होगा, देश में आर्थिक विकास के लिए विकेंद्रीकरण क्या था? अनिवार्य था। हमारे देश में आर्थिक विकास के लिए option C is the right answer. हमारे देश का जो इकोनॉमिकली डेवलपमेंट होना चाहिए उसके लिए क्या है आपका विकेंद्रीकरण अनिवार्य था। शक्ति के विकेंद्रीकरण को गांधी जी के समर्थन का यही कारण था, इसीलिए गांधी जी क्या करते थे, शक्ति के विकेंद्रीकरण को सपोर्टिंग करते थे, क्योंकि हमारे देश के आर्थिक विकास के लिए क्या था, इकोनॉमिकली डेवलपमेंट के लिए विकेंद्रीकरण जरूरी था। जी चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर है, जो पंचायती राज संस्था से जुड़ा हुआ है। निम्नलिखित में कौन सी संस्था पंचायती राज संस्था नहीं है? चार ऑप्शन है, ग्राम सभा, ग्राम पंचायत, न्याय पंचायत, ग्राम सहकारी सोसाइटी। आपको बताना है कि पंचायती राज संस्था इसमें से कौन नहीं है। जी चार ऑप्शन, जी बिल्कुल सही, आप लोग का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। Option C is the right answer. ग्राम सहकारी जो सोसाइटी होता है वो आपका पंचायती राज संस्था नहीं है। जी ग्राम सहकारी सोसाइटी is not Panchayati Raj. जी बिल्कुल सही। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, निम्नलिखित में से कौन स्वराज्य पार्टी के सदस्य थे? स्वराज्य पार्टी के सदस्य कौन थे? मोतीलाल नेहरू, सरदार पटेल, गोपाल कृष्ण गोखले। आपको बताना है कि इसमें से स्वराज पार्टी के सदस्य कौन थे। जी आप जानते हैं कि मोतीलाल नेहरू ने स्वराज, मोतीलाल नेहरू जो थे स्वराज पार्टी के क्या थे? सदस्य थे। स्वराज पार्टी का जो स्थापना, सबसे पहले जानते हैं कि स्वराज पार्टी का स्थापना कब हुआ था, तो इसका जो स्थापना हुआ था आपका 1923 में हुआ था। 1923 में हुआ था। मोतीलाल नेहरू, ये मोतीलाल नेहरू और प्लस चितरंजन दास, सी आर दास, चितरंजन दास ने मिलकर 1923 ईस्वी में स्वराज पार्टी की स्थापना किए थे। जी तो इसलिए ऑप्शन मोतीलाल नेहरू, जी बिल्कुल सही, option A is the right answer. और गोपाल कृष्ण गोखले ने 1905 में सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी का गठन किया था और सरदार वल्लभ भाई पटेल ने बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व करता थे। इससे जो लिंकेड प्रश्न है मैं चाहता हूं कि आपको चर्चा, जी option A is the right answer, केवल मोतीलाल नेहरू। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, निम्नलिखित में कौन सा निकाय संविधानेतर और असंवैधानिक है? इसमें कौन सा जो निकाय है वो असंवैधानिक है, यानी जिसकी चर्चा जो है हमारे संविधान में नहीं किया गया, उसका उल्लेख नहीं किया गया। ऑप्शन है वित्त आयोग, योजना आयोग, संघ लोक सेवा आयोग, चुनाव आयोग। जी बिल्कुल सही, आप लोग का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। जी योजना आयोग, option B the right answer. जी सही है। गोविंद बाबा जी, सरोजनी जी, विपिन जी, भानु जी, संटू जी, अरुण कुमार सुमन जी, संदीप जी, संतोष जी, आप लोग का जवाब बिल्कुल सही है। योजना आयोग जो है असंवैधानिक है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। जी भानु प्रताप बिल्कुल सही। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, संसद में अविश्वास प्रस्ताव के बारे में कौन सा सही नहीं है? हमारे देश का जो संसद है उसमें अविश्वास प्रस्ताव लाया जाता है, उसके बारे में आपको चार महत्वपूर्ण वाक्य दिए गए हैं, इसमें आपको बताना है कि कौन सा सही है। संविधान में इसका उल्लेख नहीं है। एक अविश्वास प्रस्ताव के बाद दूसरा अविश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत करने के लिए छः माह की अवधि अवश्य होनी चाहिए। तीसरा, सदन में प्रस्तुत करने से पहले कम से कम सौ व्यक्ति यह प्रस्ताव का समर्थन अवश्य करे। चौथा, यह केवल लोकसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है। जी आपको बताना है कि अविश्वास प्रस्ताव क्या है। जी बिल्कुल सही। आप जानते हैं कि संसद में अविश्वास प्रस्ताव के बारे में इसका संविधान में कोई उल्लेख नहीं है। सबसे पहला जो है ये गलत होगा। जी संविधान में इसका कोई उल्लेख नहीं है, ये आपका गलत हो गया। उसके बाद जो है आपका दूसरा जो है ऑप्शन देखते हैं, एक अविश्वास प्रस्ताव के बाद दूसरा अविश्वास प्रस्ताव करने के लिए छः माह का समय चाहिए। जी ये आपका सही है, दो आपका सही है।
एक और चार। जी, इसका सही जो आंसर होगा आपका ऑप्शन डी होगा, यानी एक और चार जो है आपका क्या है, सही है। यह संविधान में कोई उल्लेख नहीं है, यह केवल लोकसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर। पुर्तगाली संस्कृति के अवशेष भारत में कहाँ पाए जाते हैं? जी, आपको बताना है कि पुर्तगाली संस्कृति के अवशेष भारत में कहाँ पाए जाते हैं। Option A Goa, option B Calicut, option C Cannanore, option D Cochin. Ji Vipin Akash ji, Calicut, option B is the right answer, Calicut. जी संटू जी का जवाब बिल्कुल सही है, संतोष जी आपका भी बिल्कुल सही है। जी भानु प्रताप जी, पुर्तगाली संस्कृति का जो अवशेष है आपका कालीकट में पाया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, अंग्रेजों ने भारत में रेलवे किस उद्देश्य से शुरू की थी? हमारे देश में जो रेलवे शुरू किया गया था, जो अंग्रेजों के द्वारा सबसे पहले शुरू की गई थी, उसका मुख्य उद्देश्य क्या था? जी ऑप्शन ए, भारत में भारी उद्योग को आगे बढ़ाने के लिए, ब्रिटिश वाणिज्य और प्रशासनिक नियंत्रण की सुविधा के लिए, दुर्भिक्ष की स्थिति में खाद्यान्न पहुँचाने के लिए, ताकि भारतीय देश में मुक्त रूप से घूम सकें। तो अंग्रेजों का मुख्य जो फोकस था किस पर था भारतीय रेल का शुरू करने का? जी विकास रॉय जी, गोविंद बाबा जी, सभी का जवाब आ रहा है। आप लोग का प्रयास काफ़ी सराहनीय है। जी इसका मेन जो लक्ष्य था ब्रिटिश वाणिज्य और प्रशासनिक नियंत्रण की सुविधा के लिए, ब्रिटिश वाणिज्य, option B is the right answer. जी बिल्कुल सही। संटू जी, सरोजनी जी, संतोष बगड़िया जी, अरुण कुमार सुमन जी, आप लोग का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। ब्रिटिश वाणिज्य और प्रशासनिक नियंत्रण की सुविधा के लिए अंग्रेजों ने भारत रेल में को स्टार्ट किया था। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर है, दादा भाई नेहरू जी के अनुसार स्वराज का अर्थ क्या था? जो दादा भाई नेहरू जी थे उनके अनुसार स्वराज का अर्थ क्या था? ऑप्शन ए पूर्ण स्वतंत्रता, स्वशासन, आर्थिक स्वतंत्रता, राजनीतिक स्वतंत्रता। जी जी बिल्कुल सही, आप लोग का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है, आर्थिक स्वतंत्रता, option C is the right answer. Dada Bhai Naoroji के अनुसार स्वराज का अर्थ था इकोनॉमिकली फ्रीडम। जी बिल्कुल सही। विकास रॉय जी, अरुण कुमार जी, संतोष जी, भानु जी, बिल्कुल सही। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर है, पश्चिमी भारत के किस धार्मिक सुधारक को लोकहितवादी कहा जाता था? Option A Gopal Hari Deshmukh, R G Bhandarkar, Mahadev Govind Ranade, B G Tilak. जी आपको बताना है कि पश्चिमी भारत के किस धार्मिक सुधारक को लोकहितवादी कहा जाता था। चार ऑप्शन आपके सामने है।
जी बिल्कुल सही संटू जी, बिल्कुल सही। सरोजनी जी का भी जवाब बिल्कुल सही है, संतोष जी का भी जवाब बिल्कुल सही है। जी option A is the right answer. जी भानु प्रताप जी, गोपाल हरि देशमुख को पश्चिम भारत के धार्मिक सुधारक के लोकहितवादी माना जाता था। जी जी बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, अशोक की प्रशासनिक नीति में भारी परिवर्तन किस घटना से आया? अशोक का जो प्रशासनिक नीति था में काफी चेंजिंग हुआ किस घटना के बाद? तीसरी बौद्ध परिषद, कलिंग युद्ध, उसका बौद्ध धर्म को अपनाना, सिलोन में उसका मिशनरी भेजना। जी बिल्कुल सही, आप लोग का सभी के जवाब बिल्कुल सही है, सभी के जवाब बिल्कुल सही है। कलिंग युद्ध, कलिंग युद्ध की घटना ने अशोक की प्रशासनिक नीति में क्या लाया? भारी परिवर्तन लाया। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था? और Robert Clive, Warren Hasting, William Bentinck, Cornwallis. जी आपको बताना है कि बंगाल का जो पहला गवर्नर जनरल था वो कौन था? जी जी अरुण जी, सरोजनी जी, संटू कुमार जी, बंगाल का पहला governor general Robert Clive. Option A is the right answer. Robert Clive, Robert Clive जो था बंगाल का पहला गवर्नर जनरल था। भारत में कंपनी के अधीन प्रथम गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग था। भारत में कंपनी के जो अधीन था, आपके कंपनी के अधीन जो था आपका प्रथम गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग था, लेकिन रॉबर्ट क्लाइव जो था बंगाल का पहला गवर्नर जनरल था। तो यहाँ थोड़ा जो छात्र है कन्फ्यूजन हो जाते हैं, तो आप लोग इस कन्फ्यूजन को दूर कर लेंगे कि रॉबर्ट क्लाइव जो था बंगाल का पहला गवर्नर जनरल था और भारत में कंपनी के अधीन प्रथम गवर्नर जनरल था वारेन हेस्टिंग था। और ऐसे भारत का पहला governor general Lord William Bentinck था और भारत का पहला वायसराय जो था आपका लॉर्ड कैनिंग था और स्वतंत्र भारत का पहला और अंतिम गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजगोपालाचारी था। जी बिल्कुल सही। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न, भारत में नालंदा विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है? बिल्कुल इजी प्रश्न है, बंगाल, बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश। जी आपको बताना है कि नालंदा विश्वविद्यालय किस राज्य में है। जी सभी के जवाब बिल्कुल सही है, बिहार, बिहार के जो नालंदा डिस्ट्रिक्ट, जी बिल्कुल सही, सभी के जवाब बिल्कुल सही है। बिहार राज्य में नालंदा विश्वविद्यालय स्थित है ये, जी बिल्कुल सही, बिहार का भारत का एक राज्य है। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर, आपको यहाँ मिलान करना है। तुगलकाबाद किला, जी आपको बताना है तुगलकाबाद किला, तो डायरेक्ट हम इसका मिलान कर देते हैं। तुगलकाबाद किला का जो है आपका जी गयासुद्दीन तुगलक, ऑप्शन चार होगा। लाल किला आप लोग जानते ही हैं, लाल किला जो है शाहजहां, हौजे खास, हौज खास फिरोज शाह तुगलक और the city of Siri Alauddin Khilji. Ji ए का चार, बी का आपका हो गया दो, सी का तीन और डी का one. Option B is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, करो या मरो नारा निम्नलिखित में से किस आंदोलनों के संबंधित है? करो या मरो जो, जी जी, डू और डाई, डू और डाई जो था नारा किस आंदोलन में दिया गया? ऑप्शन ए स्वदेशी आंदोलन, असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन। आपको बताना है करो या मरो का नारा किस आंदोलन के साथ जुड़ा हुआ है। जी आप लोग का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है, भारत छोड़ो आंदोलन। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान को डू और डाई का नारा दिया गया था। जी संतोष जी, अरुण जी, संटू जी, सरोजनी जी, संदीप जी बिल्कुल सही, भानु जी बिल्कुल सही। Option D is the right answer. आप लोग का जवाब बिल्कुल सही है। <clears throat> नेक्स्ट प्रश्न जो है, ताजमहल के बारे में निम्नलिखित में कौन सा तथ्य सही नहीं है? जो ताजमहल आगरा में जो स्थित है ताजमहल, जिसका निर्माण शाहजहां ने करवाया था जी, उसके बारे में कौन सा तथ्य गलत है? ऑप्शन है यह एक भव्य मकबरा है, इसका निर्माण शाहजहां ने किया था, यह आगरा फोर्ट के बाहर है, इस पर उन कारीगरों के नाम उत्कीर्ण है जिनका निर्माण किया था। जी आपको बताना है इसका सही आंसर क्या होगा। जी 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 बिल्कुल सही, आप लोग का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। इस पर उन कारीगरों का नाम उत्कीर्ण नहीं है, तो option D is the right answer. गलत कौन होगा आपका? चौथा होगा, क्योंकि यहाँ भव्य मकबरा है, बिल्कुल सही है, इसका निर्माण शाहजहां ने किया था, बिल्कुल सही है, आगरा फोर्ट के बाहर है, बिल्कुल सही है, पर इस पर उन कारीगरों का नाम उत्कीर्ण नहीं है जिसने उसका निर्माण किया था। जी चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके सामने दिखाई दे रहा है, बाबर की मृत्यु कहाँ हुई थी? बाबर मुगल वंश की मृत्यु कहाँ हुई थी? ऑप्शन है आगरा, काबुल, लाहौर, दिल्ली। जी आपको बताना है कि बाबर की मृत्यु कहाँ हुई थी। बिल्कुल इजी प्रश्न है जी। सरोजनी कुमारी का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है, बिल्कुल सही। जी संतोष जी आपका भी जवाब बिल्कुल सही है। भानु प्रताप जी आगरा, संदीप झा जी का बिल्कुल सही, संटू कुमार जी आपका भी जवाब बिल्कुल सही है, अरुण कुमार सुमन जी का भी जवाब बिल्कुल सही है जी। तो इसलिए option A is the right answer, option A is the right answer. Agra में बाबर की मृत्यु हुई थी। आप जानते हैं कि बाबर की मृत्यु कब हुई थी? आगरा में बाबर की मृत्यु जो हुई थी 1530 ईस्वी में हुई थी। 1530 ईस्वी में आगरा में बा-, बाबर की मृत्यु हुई थी और उसके शव को आरामबाग आगरा में दफनाया गया था। बाद में उसे काबुल में उसके द्वारा चुने हुए स्थान पर उसे दफनाया गया था। पहले उसको आरामबाग में दफनाया गया, लेकिन बाद में उसको क्या किया गया, काबुल में ले जाकर फिर से पुनः दफनाया गया। तो इसलिए बाबर का जो मकबरा है आपका काबुल में है, लेकिन बाबर का मृत्यु जो हुआ था आपका आगरा में हुआ था।
जी अरुण कुमार सुमन जी, तो आप लोग को आशा करते हैं कि आप लोग का कंफ्यूजन दूर हो गया होगा। बाबर की जो मृत्यु हुई थी आपका आगरा में हुआ, उसके बाद पुनः उनके शव को दफनाया गया आराम बाग में, उसके बाद पुनः उनके चुने हुए स्थान को वहाँ से निकाल कर जाकर काबुल में दफनाया गया, इसलिए उनका मकबरा जो है आपका काबुल में। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न इस आपके स्क्रीन पर, वह स्थिति जिसमें लोगों को आय का खप, स्तर खपत का न्यूनतम करने के लिए पर्याप्त न हो, क्या कहलाती है? ऑप्शन ए पूर्ण निर्धारणता, सापेक्ष निर्धारणता, शहरी निर्धारणता, ग्रामीण निर्धारणता। जी इसका सही आंसर जो होगा पूर्ण निर्धारणता कहलाती है। क्या कहलाती है? Option A is the right answer, पूर्ण निर्धारणता। जी पूर्ण निर्धारणता, option A is the right answer. जी बिल्कुल संतू कुमार जी, संदीप झा जी, आप लोग का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। जी चलते हैं नेक्स्ट। रुपए का पूर्ण परिवर्तनीय का अर्थ क्या है? रुपए से विदेशी मुद्रा के मुक्त रूप से खरीद, आयात के लिए रुपए के रूप में भुगतान, ऋण की वापसी रुपए के रूप में, मांग और पूर्ति बाजार बलों द्वारा रुपए के विदेशी मुद्राओं के बीच विनिमय दर को मुक्त रूप से निर्धारण। जी तो रुपए का पूर्ण परिवर्तनीयता, इसका क्या अर्थ होता है? जी तो मांग और पूर्ति के बाजारों वाले द्वारा रुपए की विदेशी मुद्राओं के बीच विनिमय दर को मुक्त निर्धारण क्या कहलाता है? पूर्ण परिवर्तनीयता कहलाता है। जी जी बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, आप लोगों का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। Option D is the right answer. Arun Kumar ji बिल्कुल सही, संतोष जी बिल्कुल सही, आप लोग का जवाब बिल्कुल सही है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, हरित क्रांति पद का प्रयोग उच्च उत्पादन दर्शाने के लिए किया गया है। ऑप्शन ए घास स्थलों के निर्माण के, अधिक वृक्षों का रोपण करके, प्रति हेक्टेयर कृषि उत्पादन बढ़ाकर, शहरी क्षेत्र में उद्यान बनाकर। जी संतोष जी, संतोष जी प्रति हेक्टेयर कृषि उत्पादन बढ़ाकर। जी संतोष जी का जवाब सबसे पहले बिल्कुल सही है। भानु जी आपका भी जवाब बिल्कुल सही है। जी सरोजनी जी का भी जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। अरुण कुमार जी, संतोष जी। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। आप सभी के जवाब बिल्कुल सही आया, जिनका सही नहीं आया प्लीज वे चेंज करके कमेंट कर देंगे। नेक्स्ट है, भारत में पंचवर्षीय योजना का प्रारूप का अनुमोदन किसके द्वारा किया जाता है? इस प्रश्न का हम लोग कल भी चर्चा किए थे, प्रथम प्रश्न ही था कल का लाइव सेशन का। ऑप्शन है राष्ट्रीय विकास परिषद, योजना आयोग, राष्ट्रीय उत्पादकता परिषद, वित्त मंत्रालय। जी बिल्कुल सही Santosh ji, option A is the right answer. सभी के जवाब बिल्कुल सही है। राष्ट्रीय विकास परिषद जो है हमारे देश की पंचवर्षीय योजना का क्या करती है? अनुमोदन करती है राष्ट्रीय विकास परिषद। जी सभी के जवाब बिल्कुल सही है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पर, राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला भारत में कहाँ है? राष्ट्रीय जो रासायनिक प्रयोगशाला है भारत में कहाँ है? ऑप्शन ए मुंबई में, बेंगलुरु में, हैदराबाद में, पुणे में।
जी प्लीज़ आप लोग सभी जितने भी लाइव हैं लाइक जरूर कर दीजिएगा। Pune, Pune is the right answer, option D is the right answer, Pune. Pune में जो है राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर है, यदि पंचायत भंग होती है तो किस अवधि के अंदर निर्वाचन होगा? ऑप्शन ए एक माह, तीन माह, छः माह, एक वर्ष। जी आपको बताना है यदि पंचायतें भंग होती है तो किस अवधि के अंदर निर्वाचन होगा। जी बिल्कुल सही, option C the right answer, छः माह। यदि पंचायत भंग हो जाती है तो छः माह के अंदर क्या है, निर्वाचन कराना जरूरी है, इंपॉर्टेंट है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर, निम्नलिखित स्थानों में कहाँ सोमपेन जनजाति पाई जाती है? जी सोमपेन जो जनजाति है कहाँ पाई जाती है? ऑप्शन ए नीलगिरी पहाड़िया, निकोबार द्वीप समूह, स्पीति घाटी, लक्षद्वीप समूह। तो सोमपेन जो जनजाति है हमारे देश के निकोबार द्वीप समूह, निकोबार द्वीप समूह में पाई जाती है। Option B is the right answer. जी बिल्कुल सही, भानु जी, अरुण जी, संतोष जी, निकोबार द्वीप समूह। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, निम्नलिखित प्रधानमंत्रियों में से किसने भारत में क्रिप्स मिशन भेजा था? कौन इंग्लैंड के वो ब्रिटेन प्रधानमंत्री थे जिन्होंने भारत में क्रिप्स मिशन भेजा था? James Ramsay MacDonald, Stanley Baldwin, Neville Chamberlain, Winston Churchill. जी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। हमारे देश में जो क्रिप्स मिशन भेजा गया था उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? जी जी संतोष जी के जवाब बिल्कुल सही है, भानु जी का भी बिल्कुल सही है। Winston Churchill, Winston Churchill Bharat में क्रिप्स मिशन भेजा था। कब भेजा था? जी अरुण कुमार जी, संतोष जी, ये जो क्रिप्स मिशन आया था हमारे देश में 1942 में आया था, 1942 में आया था, 1942 में आया था। इसका अध्यक्ष जो था स्टीफर्ड क्रिप्स था। इसका मुख्य उद्देश्य था भारत में डोमिनियन स्टेट का स्थापित करना। तो इसी क्रिप्स मिशन को, इसी क्रिप्स मिशन को महात्मा गांधी ने पोस्ट डेटेड चेक कहा था। आप जानते ही होंगे कि क्रिप्स मिशन को महात्मा गांधी ने पोस्ट डेटेड चेक की भी, जी बिल्कुल सही संज्ञा दी थी। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपकी स्क्रीन पर है, गोल्डन थ्रेशोल्ड नामक कविता संग्रह के रचयिता कौन है? Option A Aruna Asaf Ali, Annie Besant, Sarojini Naidu, Vijaya Lakshmi Pandit. Golden threshold के लेखक कौन है? जी बिल्कुल सही Santosh ji, Sarojini Naidu is the right answer, option C is the right answer. Sarojini Naidu द्वारा लिखित कविता है जिसका नाम है गोल्डन थ्रेशोल्ड। जी अरुण कुमार सुमन जी। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। जी जितने भी लाइव हैं आप लोग का सभी के जवाब बिल्कुल सही आ रहा है।
भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान रौलेट एक्ट किस कारण से सार्वजनिक रोष उत्पन्न हुआ? हमारे जो भारतीय स्वतंत्रता आज़ादी का जब संग्राम चल रहा था तो उसके दौरान जो रौलेट एक्ट था किस कारण से सार्वजनिक रोष उत्पन्न हुआ? ऑप्शन है, इससे धर्म की स्वतंत्रता कम किया, इसने भारतीय परंपरागत शिक्षा को दबाया, इसने लोगों को बिना मुकदमा चलाए जेल भेजने को अधिकृत किया, इसने श्रमिक संगठन गतिविधियों को नियंत्रित किया। जी संटू कुमार जी, संतोष जी बिल्कुल सही। जो रौलेट एक्ट था इस द्वारा लोगों को बिना मुकदमा चलाए जेल भेजने के लिए अधिकृत किया था रौलेट एक्ट। तो इसलिए भारत में क्या हुआ, सार्वजनिक रोष उत्पन्न हो गया। भारत में क्या हुआ, सार्वजनिक रोष हुआ और काफी विरोध का, जी बिना अपील बिना दलील, बिल्कुल सही संतू कुमार जी, बिना अपील बिना दलील, कोई इसमें अपील नहीं था, कोई दलील नहीं था, आप जेल जाइए। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर, महान धार्मिक घटना महामस्तकाभिषेक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, किसके लिए की जाती है? ऑप्शन है बाहुबली, बुद्ध, महावीर, नटराज। जी जी बिल्कुल सही, option A is the right answer. Mahamastakabhishek जी महान धार्मिक घटना बाहुबली, इस पर आधारित एक फिल्म भी महा बाहुबली नामक बनी थी जो काफ़ी चर्चित हुई थी। जी संतोष कुमार जी बिल्कुल सही, बाहुबली महान धार्मिक घटना महामस्तकाभिषेक इससे संबंधित है और इसी के लिए की जाती है। जी सुमन जी, संटू जी, सभी के जवाब बिल्कुल सही है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न जो है, यहाँ आपको मिलान करना है कि कौन सा व्यक्ति किससे संबंधित है। तो आप जानते हैं कि अमृता शेरगिल क्या है, एक चित्रकार है, और भीमसेन जोशी जानते हैं गायक हैं, गायक गायिका, और रुक्मिणी देवी अरुंडुल जो है आपका नर्तक नर्तकी, और सूर्यकांत त्रिपाठी निराली जो है ये क्या है, कवि हैं। जी बिल्कुल सही। तो आप लोग मिलान कर लीजिएगा, देख लीजिएगा। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? भद्राचलम, चिदम्बरम, हम्पी, श्री कालहस्ती। जो प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर है कहाँ स्थित है? जी ये हम्पी में प्रसिद्ध, option C the right answer. प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर जो है आपका हम्पी, हम्पी में स्थित है। जी संतोष जी बिल्कुल सही, option C the right answer. जी बिल्कुल सही। चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट जो है आज का एमसीक्यू। जी यदि आप बिहार लोक सेवा आयोग परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपको जानकारी होगा कि उसका एग्जाम डेट जो है 15 अक्टूबर दे दिया गया है और इसी महीने के लास्ट तक आपका बिहार दरोगा का वैकेंसी आने वाला है और बिहार पुलिस टोटल उनतीस हज़ार जो है वैकेंसी आने वाली है, जिसमें लगभग छः से सात हज़ार आपका बिहार दरोगा का वैकेंसी है। जी नेक्स्ट प्रश्न जो है, व्यक्तिगत सत्याग्रह में विनोबा भावे को प्रथम सत्याग्रही चुना गया था, दूसरा कौन था? ऑप्शन है doctor Rajendra Prasad, Pandit Jawaharlal Nehru, C Rajagopalachari, Sardar Vallabh Bhai Patel. जी जी व्यक्तिगत सत्याग्रह, Pandit Jawaharlal Nehru, option B is the right answer. Pandit Jawaharlal Nehru व्यक्तिगत सत्याग्रह में विनोबा भावे को प्रथम सत्याग्रही तथा पंडित जवाहरलाल नेहरू को क्या हुआ था? दूसरा दूसरा सत्याग्रही चुना गया था। जी, option B is the right answer, बिल्कुल सही। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान अरुणा आसफ अली किस भूमिगत क्रियाकलाप की प्रमुख महिला संगठक थी? ये जो अरुणा आसफ अली थी किस भूमिगत क्रियाकलाप की प्रमुख महिला संगठक थी? सविनय अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन। जी अरुण कुमार सुमन जी, एसआई का चार हजार पाँच सौ छियासी जी, लेकिन इससे सीट बढ़ सकती है, अभी अनुमान व्यक्त किया जा रहा है, कंफर्म नहीं है। जी आपको बता, इसका सही जो आंसर होगा आपका भारत छोड़ो आंदोलन, option C is the right answer. जी गोविंद बाबा जी, सरोजनी जी, आप लोग का जवाब बिल्कुल सही है। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान अरुणा आसफ अली तो थी प्रमुख महिला संगठक थी। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर, निम्नलिखित में कौन सा ग्रह सर्वाधिक प्राकृतिक उपग्रह अथवा चंद्र है? बृहस्पति, मंगल, शनि, शुक्र। जी तो इसका सही आंसर होगा आपका option G A is the right answer, Brihaspati. Brihaspati, आप जानते हैं कि बृहस्पति ग्रह के पास क्या है? सर्वाधिक उपग्रह है, सबसे अधिक उपग्रह जो है आपका बृहस्पति ग्रह के पास है, जुपिटर। जी नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर है। नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, कैब चक्र, कैब चक्र का क्या महत्व है? ऑप्शन है एमिनो अम्ल का उत्पादन, विटामिन का उत्पादन, एटीपी अणुओं को ऑक्सीडेंट फॉस्फोराइलेशन का संश्लेषण, ग्लूकोनोजेनेसिस की वृद्धि। तो ये जो है क्रैब चक्र है क्या है? पैंसठ उपग्रह हैं। जी अरुण कुमार सुमन जी बिल्कुल सही, बृहस्पति के। जी एटीपी के अणुओं का, जी बिल्कुल सही, सरोजनी जी, कविता कुमारी जी, गोविंद बाबा जी, आप लोग का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। एटीपी के अणुओं का ऑक्सीडेविड, जी संटू जी आपका भी जवाब बिल्कुल सही है। तो आप लोग प्रतिदिन आठ बजे लाइव सेशन से जरूर जुड़ने का प्रयास करें। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, निम्नलिखित में कौन सा वायरस से फैलता है? यहाँ कुछ रोग के नाम दिए गए हैं, आपको बताना है कि इसमें कौन से वायरस जनित रोग हैं। ऑप्शन है इन्फ्लुएंजा, टाइफाइड, हैजा, इसमें से कोई नहीं। जी बिल्कुल सही, आप लोग का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। इन्फ्लुएंजा रोग जो है आपका वायरस से फैलता है। Option A is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, पौधे तथा जंतु कोशिकाओं प्लांट एंड एनिमल सेल में निम्नलिखित अंतर क्या है? आप जानते हैं कि प्लांट और एनिमल सेल जो होता है उसमें मुख्य डिफरेंस आपको बताना है। चार ऑप्शन है। जंतु कोशिका में दृढ़ कोशिका भित्ति का अभाव है, पौधे की कोशिका में दृढ़ कोशिका भित्ति का अभाव है, जंतु कोशिका में बड़ी रिक्तिका का होना और पौधे की कोशिका में छोटी रिक्तिका का होना। जी आप लोग का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है, आप लोग का प्रयास काफ़ी सराहनीय है। तो जंतु कोशिका में जो होता है आप जानते हैं कि दृढ़ कोशिका भित्ति का अभाव होता है। किसका होता है? Option A is the right answer. ये मुख्य आपका जो अंतर है, जंतु कोशिका में क्या होता है? दृढ़ कोशिका भित्ति का आपका अभाव होता है तथा जंतु कोशिकाओं में यही मुख्य अंतर है पौधे और जंतु। जी बिल्कुल सही, कविता जी, सरोजनी जी, संतोष जी, संटू जी, आप लोग का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर, पौधे में प्रकाश संश्लेषण अर्थात फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेसिस जी सेल वाल, जी भानु प्रताप जी बिल्कुल सही। ऑप्शन ए एटीपी बनता है, एटीपी नहीं बनता है, ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड से निकलता है, जल की आवश्यकता होती है परंतु यह प्रकाश संश्लेषण क्रिया में भाग नहीं लेती है। जी तो इसका सही जो आंसर होगा एटीपी बनता है और पौधे में प्रकाश संश्लेषण, जी option A is the right answer, ATP इसमें बनता है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। जी संटू जी, गोविंद बाबा जी, संतोष कुमार जी, सभी का जवाब बिल्कुल सही है, जितने भी हमसे लाइव जुड़े हुए हैं। नेक्स्ट प्रश्न जो है, पौधे के तने की वृद्धि की दर निम्नलिखित में किसके द्वारा मापी जाती है? जो पौधा का जो तना होता है उसका जो प्रोग्रेस होता है, वृद्धि की दर किससे मापी जाती है? पोटोमीटर, ऑस्मोमीटर, ऑक्सोनोमीटर, हाइड्रोमीटर। बिल्कुल इजी प्रश्न है और काफ़ी महत्वपूर्ण है। आप जानते हैं कि ऑस्मोमीटर, ऑस्मोमीटर जो है आपका option B is the right answer. इससे क्या होता है, पौधे की तने की वृद्धि को हम लोग मापते हैं। और कुछ प्रमुख जैसे आपका, जी बिल्कुल सही, सभी का जवाब बिल्कुल सही है। जितने भी लाइव हैं प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा यदि आप लोग नए हैं तो। जी Bhanu ji, Govind ji, option B is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। स्क्रवी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। विटामिन सी की कमी से, विटामिन डी की कमी से, विटामिन ए की कमी से, विटामिन के की कमी से। स्क्रवी रोग किसकी कमी से होता है? जी आप लोग सभी के जवाब बिल्कुल सही आ रहा है, सभी के जवाब बिल्कुल सही है। विटामिन सी की कमी से जो है स्क्रवी रोग होता है। आप जानते हैं विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है, विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी होता है और विटामिन सी की कमी से स्क्रवी रोग होता है और विटामिन डी की कमी से रिकेटस। जी बिल्कुल सही, option A is the right answer.
नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। एक नॉर्मल एडल्ट ह्यूमन, एक नॉर्मल एमन जो वयस्क मानव होता है उसका जो ब्लड प्रेशर होता है कितना होता है, बीपी जो है कितना होना चाहिए? अस्सी बटा एक सौ बीस, एक सौ बीस बटा अस्सी, सौ बटा एक सौ साठ, साठ बटा एक सौ बीस। जी आप लोग सभी जानते होंगे, प्लीज़ जल्द से जल्द कमेंट कर दीजिए। जी सभी के जवाब बिल्कुल सही है, एक सौ बीस बटा अस्सी। जी भानु जी, कविता जी, संटू जी, सरोजनी जी, सभी जितने भी लाइव हैं सभी के जवाब बिल्कुल सही है। Santosh Bagoria ji, option B is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर है। अमीबा, अमीबा किस वर्ग का जंतु है? मैस्टिगोफोरा, सार्कोडीना, स्पोरोजोआ, ओप्टोलिनेटो। अमीबा जो है किस वर्ग का जंतु है? ये बायोलॉजी से आपका प्रश्न है, साइंस डिपार्टमेंट का। जी Sarcodina, Sarcodina option B is the right answer. Sarcodina वर्ग का क्या है? अमीबा आता है। जी अमीबा जो है सार्कोडीना कुल का जंतु है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न। जी भानु प्रताप जी, नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। आपको बताना है कि कंदील मूल्य जर के अंतर्गत कौन से आते हैं? जर के अंतर्गत कौन से आते हैं? शकरकंद, गन, मक्का, डहेलिया, गन्ना। इसमें आपको बताना है कि किसको हम लोग कंदिल मूल या जर मानते हैं। जी कविता जी बिल्कुल सही, शकरकंद। जी शकरकंद जो है आपका ये क्या है? जर के अंतर्गत आता है। बिल्कुल सभी के जवाब बिल्कुल सही है। संतोष जी बिल्कुल सही। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर, अनार के खाने जोग, अनार जो होता है हम लोग उसमें कौन से भाग को खाते हैं? बीजांड को, अंडाशय को, बीजों का मांसल, बीजचोल, बीजपत्र। तो अनार को जो खाने वाला भाग है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? जी नेटवर्क प्रॉब्लम है। जी option B is the right answer, अंडाशय। अनार में जो खाने जाने वाला भाग है वो आपका क्या है? अंडाशय है। जो हम लोग अमरूद, अंगूर, टमाटर में जो खाते हैं उसका फल भीती खाते हैं। जी आम का हम लोग मध फल भीती खाते हैं। सेब और नाशपाती का हम लोग पुष्पासन खाते हैं। नारियल का जो है हम लोग भ्रूण पोष खाते हैं और काजू का हम लोग बीज पत्र को खाते हैं। जी बिल्कुल सभी के जवाब बिल्कुल सही है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपकी स्क्रीन पर, फ्लोएम, फ्लोएम और जाइलम आप लोग पढ़े होंगे। फ्लोएम का क्या कार्य है? आपको बताना है कि फ्लोएम का क्या कार्य है मुख्य रूप से। खनिज पदार्थों को भूमि से अवशोषण, कार्बनिक भोजन का पौधों के विभिन्न भागों में वितरण, उपयुक्त दोनों, उपयुक्त में से कोई नहीं। जी आप लोग जाइलम और फ्लोएम को जरूर पढ़े होंगे, तो इसमें बताना है कि फ्लोएम का क्या कार्य है।
तो फ्लोएम जो होता है कार्बनिक भोजन को पौधों के विभिन्न भागों में क्या करता है? वितरण करता है। Option B is the right answer. Option B is the आपका सही होगा। फ्लोएम जो है आपका कार्बनिक भोजन के पौधे को विभिन्न भागों में वितरण करता है। जी संटू जी बिल्कुल सही। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न। नेक्स्ट जो है आपका स्क्रीन पर भूमि, जी संतोष जी बिल्कुल सही। हमसे एक संतोष बगोरिया जी जुड़े हैं और एक संतोष जी जो प्रतिदिन जुड़ते हैं और बहुत अच्छे जवाब देते हैं संतोष जी। जी बिल्कुल सही कविता जी। नेक्स्ट प्रश्न जो है, पौधे भूमि से पानी ग्रहण करता है कैसे? हाइग्रोस्कोपिक पानी, केसीय जल, गुरुत्वाकर्षण जल, उपयुक्त में से कोई नहीं। अरुण कुमार सुमन जी का नेटवर्क प्रॉब्लम हो गया है। अच्छा अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं, नेटवर्क प्रॉब्लम जल्द ही दूर हो जाएगा। एक्चुअली नेटवर्क प्रॉब्लम तो अपने हाथ में नहीं है। तो पौधा भूमि से पानी कैसे ग्रहण करता है? केसीय जल, जी बिल्कुल सही, केसीय जल द्वारा, कैपिलरी वाटर के द्वारा जो है पौधे क्या करते हैं? भूमि से पानी ग्रहण करते हैं। जी संतोष कुमार जी बिल्कुल सही, option B is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न जो है म्यूकर। म्यूकर क्या है? कवक, जीवाणु, वायरस, निमटोड। आपको बताना है कि म्यूकर क्या है। जी बिल्कुल सही, म्यूकर एक क्या है? कवक है, फंगी है। Option A is the right answer. Mucor क्या है? फंगी है, कवक है। मशरूम भी आप जानते हैं कि कवक का ही उदाहरण है मशरूम, उसी प्रकार म्यूकर भी क्या है आपका? कवक है। जी बिल्कुल सही, कविता जी का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। संतोष जी, जिस प्रकार से आपका जी मशरूम कवक है उसी प्रकार से म्यूकर भी क्या है? कवक है। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपकी स्क्रीन पर है, पौधों में कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण और ऑक्सीजन का निकास किस क्रिया से होता है? पौधे आप जानते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है श्वसन क्रिया में लेते हैं और ऑक्सीजन क्या करते हैं? छोड़ते हैं। तो उस क्रिया को क्या कहते हैं? वाष्पोत्सर्जन, श्वसन, अंतःप्रासन, प्रकाश संश्लेषण। जी सभी जानते हैं इसका जवाब, बिल्कुल इजी प्रश्न है। जी संतोष जी बिल्कुल आप जानते हैं कि पौधे जो है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में क्या करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड गैस के ग्रहण क्या करते हैं? मुक्त करते हैं। राइट आंसर जी कविता जी, संटू कुमार जी, प्लीज आप लोग इसको लाइक जरूर कीजिएगा जितने भी लाइव हैं, और इसको शेयर कीजिए, अधिक से अधिक छात्रों को जोड़ने का आप लोग प्रयास कीजिए। अंतर्राष्ट्रीय एसआई मात्रक पद्धति में लंबाई का मात्रक क्या है? Option A kilometre, metre, centimetre, millimetre. जी आपको बताना है कि अंतर्राष्ट्रीय एसआई मात्रक में लंबाई का मात्रक क्या है। जी कविता जी बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। मीटर जो है अंतर्राष्ट्रीय एसआई पद्धति में लंबाई का मात्रक होता है। Option B is the right answer, metre. जी सभी के जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। अब नेक्स्ट जो है आपको बताना है आयनोस्फीयर, आयनोस्फीयर की ऊंचाई कितने किलोमीटर तक है? एक किलोमीटर, दस किलोमीटर, सौ किलोमीटर, एक हजार किलोमीटर।
जी तो आयनोस्फीयर की ऊंचाई जो है वायुमंडल में कितने हैं? 100 किलोमीटर तक। जी संतोष जी, 100 किलोमीटर तक आयनोस्फीयर की ऊंचाई है। Option C is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर है, पृथ्वी के चुंबकीय अक्ष तथा भौगोलिक अक्ष के बीच का कोण कितना डिग्री होगा? हमारे पृथ्वी के जो चुंबकीय अक्ष है और जो भौगोलिक अक्ष है उस दोनों के बीच जो कोण बनता है कितने डिग्री का? शून्य डिग्री, सत्ताईस। तारे का क्या होता है? रंग का द्योतक होता है। Option C is the right answer. तारे का जो कलर होता है उसके टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करता है। चलते हैं नेक्स्ट। द्रव का जो पृष्ठ तनाव है क्या होता है? घट जाता है। Option B is the right answer. ये ताप में जैसे वृद्धि होगा तो उसका जो द्रव का जो पृष्ठ तनाव होता है वो घट जाता है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर है। लोहे का एक गुटके का तापमान 140 डिग्री एफ है तो सेल्सियस स्केल पर उसका तापमान कितना होगा? तो आप जानते होंगे जी बिल्कुल सही, Arun Kumar Suman ji, option B is the right answer. Next प्रश्न जो है, सोडियम क्लोराइड क्रिस्टल में क्या होता है? सोडियम प्लस क्लोरीन धनायन, इसको क्लोरीन ऋणायन, सोडियम व क्लोरीन परमाणु, सोडियम क्लोराइड अणु, सोडियम क्लोराइड के द्विलक। तो इसका सही जो आंसर होगा सोडियम आयन प्लस क्लोरीन ऋण जी, option A is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। जी, थोड़ा नेटवर्क प्रॉब्लम हो रहा है, परेशानियों का सामना आप लोगों को करना पड़ रहा है। वसा, फैट व तेल किसका मिश्रण है? उच्च अम्ल का, निम्न अम्ल का, उच्च वसा अम्लों के एस्टर का, निम्न वसा अम्लों को एस्टर का। तो इसका सही जो आंसर होगा उच्च वसा अम्लों का एस्टर का, उच्च वसा अम्लों के एस्टर का। जी संतोष जी बिल्कुल सही। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर, एक यौगिक का निर्माण में क्या होता है? ऊर्जा मुक्त होती है, ऊर्जा अवशोषित होती है, या तो ऊर्जा मुक्त होती है अवशोषित होती है, ऊर्जा न मुक्त होती है न अवशोषित होती है। तो इसका सही जो आंसर होगा ऊर्जा मुक्त होती है। Option A is the right answer. एक यौगिक का निर्माण जब होता है, कंपाउंड का जब निर्माण होता है तो उसमें क्या होता है? आपका ऊर्जा मुक्त होता है। जी संटू जी बिल्कुल सही।